हेलो साथियों, आप सभी का स्वागत है seven eleven study YouTube channel पर। और आज हम जो चर्चा करने वाले हैं second grade का, जो कि सेकेंडरी एजुकेशन का जो 2022 वाला पेपर जो कि आउट हो गया था, उसको वापस से जो री एग्ज़ाम हुआ था, तो ग्रुप ए में वाला जो पेपर हुआ था उसकी अपन चर्चा करने वाले हैं। इससे आपको कि वर्तमान पैटर्न आपको पता चलेगा कि आरपीएससी कैसे सवाल बन रही है, और इससे आज आपको ये भी पता चल जाएगा कि हमने जो पढ़ाया उसमें से कितने सवाल आए। ठीक है, तो चलो बढ़ते हैं सीधे ही पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। सीधा ही पहला क्वेश्चन आपके सामने है, तो देख लेते हैं अपन पहला क्वेश्चन क्या है। तो ये पहला क्वेश्चन आपके सामने है। उससे पहले अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज देख लेते हैं अपन, ये रहा। ठीक है, पहला क्वेश्चन बिल्कुल आपके सामने है। तो डैश पर चित्रित पिछवाई नाथ द्वारा चित्रकला शैली का सजीव उदाहरण है, ये आपको बताना है। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल कपड़ा, ऑप्शन नंबर तीन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, second grade की पूरी आंसर की और ऑथेंटिक आंसर की के बारे में अपन चर्चा करेंगे। ठीक है, तो पिछवाई कला क्या होती है उसके बारे में, यानी पिछवाई जो चित्रकला होती है वो क्या होती है उसके बारे में आपको बता देता हूँ। देखो पिछवाई, पिछवाई का जो अर्थ होता है ना, पिछवाई का जो अर्थ होता है वो होता है पीछे वाली। पिछवाई का अर्थ क्या होता है? पीछे वाली, यानी पिछवाई के चित्र आकार में बड़े होते हैं तथा इन्हें कपड़ों पर बनाया जाता है। क्लियर हो गया आपका। दूसरा, नाथ द्वारा के श्री नाथ जी के मंदिर और अन्य मंदिरों में मुख्य मूर्ति की जो पीछे पे दीवार लगाने के लिए इन्हें वृहद आकार के चित्रों के रूप में काम में लिया जाता है। समझ गए, यानी पीछे वाली जो दीवार होती है उस पर बनाया जाता है, यानी पिछुआई यानी पीछे। तो आप समझ गए, ये आपका पिछुआई था। क्लियर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये मैंने पिछुआई आपको बता रखा है, ये मेरा बताया हुआ में से आया। ठीक है, इसके अलावा दूसरा आपका सवाल है, मोर बांदिया, पहरावना, तानना नामक तीन प्रकार के विवाह किस जनजाति में प्रचलित है, ये आपको बताना है। तो ये जो जनजाति है कौन सी जनजाति है? ये ग्रासिया जनजाति। ऑप्शन नंबर तीन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, कोई डाउट नहीं है ना। ठीक है, फाइनल की आंसर की नहीं आई, लेकिन जो भी मैं आपको बता रहा हूँ ऑथेंटिक बता रहा हूँ, इसमें कोई डाउट नहीं है। डाउट वाला क्वेश्चन होगा तो मैं आपको बता दूंगा। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ग्रासिया हो जाएगा। ठीक है, मोरबंदिया जो कि देखो मैं बता देता हूँ, मोरबंदिया जो विवाह होता है ना उससे ब्रह्म विवाह के रूप में माना जाता है। जो हिंदुओं में ब्रह्म विवाह होता है उसी के रूप में माना जाता है। पैरावना क्या होता है? पैरावना में केवल नाम मात्र के फेरे होते हैं। ठीक है, जबकि तानना विवाह क्या होता है, इसमें कन्या का मूल्य वैवाहिक भेंट के रूप में दिया जाता है, इसमें सगाई, फेरे आदि की रस्में नहीं होती है। ठीक है, क्लियर हो गया, मैंने तीनों विवाह आपको बता दिए।
इसके अलावा ग्रासिया में देखो एक और विवाह होता है जिसे कहते हैं अपन अट्टा सट्टा या विनिमय विवाह। इसमें क्या होता है, ग्रासियों में प्रचलित है जिसमें लड़की के बदले उसी घर की लड़की को बहू के रूप में लिया जाता है। समझ गए आप? मान लो जैसे आप किसी को लड़की दे रहे हो तो उस घर की लड़की वापस लोगे, उसे कहते हैं अट्टा सट्टा या विनिमय विवाह। इसके अलावा देखो एक और बताता हूँ मैं आपको, एक नई एक नया बताता हूँ मैं, खेवना। ये देखो खेवना आपको किसी ने बताया नहीं होगा, मैं बताता हूँ आपसे, शेयर करता हूँ। खेवना, खेवना क्या होता है? खेवना देखो मैं आपको बताता हूँ। खेवना, खेवना यानी जो विवाहित स्त्री द्वारा अपने प्रेमी के साथ भागकर विवाह करना, ये खेवना कहलाता है। ये भी ग्रासिया जनजाति में प्रचलित है। समझ गए आप? खेवना किसे कहते हैं? विवाहित स्त्री के द्वारा अपने प्रेमी के साथ भागकर विवाह करना, ये खेवना कहलाता है। एक और शादी होती है इनमें, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। मेलबो, कौन सा होता है? मेलबो। मेलबो के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। मेलबो क्या होता था? मेलबो जो विवाह होता है ना, ग्रासिया में प्रचलित इस विवाह में क्या होता है, विवाह का खर्च बचाने के उद्देश्य से वधू को वर के घर छोड़ देते हैं। समझ गए आप? वधू को वर के घर में छोड़ देते हैं, ठीक है। तो ये विवाह। इसके अलावा देखो एक है कि ग्रासिया जनजाति का जो प्रमुख मेला है ना, वो मनखारो मेला, ये जरूर आपको याद रखना है। मनखारो मेला एग्जाम में पूछा हुआ भी है, नेक्स्ट भी पूछा जाएगा। मनखारो मेलो, ठीक है, मनखारो मेला, ठीक है। ये मनखारो मेला कहाँ लगता था? ग्रासिया का ये सियावा गांव सिरोही में लगता है। और ग्रासिया समुदाय का सबसे बड़ा मेला, ग्रासिया समुदाय का सबसे बड़ा मेला कहाँ लगता है? ये सिरोही के सियावा गांव में लगता है, ठीक है। ये आपको याद रखना, ठीक है। एग्जाम में पूछा हुआ मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसके अलावा भी इनके बहुत सारे मेले होते हैं, जिनके कोटेश्वर मेला, चैत्र विचित्र मेला, नेवटी मेला, देवला मेला, इन सभी मेलों का जो संबंध है वो ग्रासिया जनजाति से है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट थोड़ा आगे बढ़ जाते हैं अपन, ग्रासिया जनजाति के थोड़े बहुत जो तथ्य एग्जाम में बनने वाले उन्हें देख लेते हैं। देखो एक ही होता, क्या होता है आपका, एक होता ग्रासिया जनजाति का जो पवित्र स्थान है ना, वो नक्की झील, आपको याद रखना। फालिया क्या होता है? तो ग्रासिया में गांवों की सबसे छोटी इकाई, अर्थात एक ही गोत्र के लोगों की एक छोटी इकाई होती है ना, उसे फालिया कहा जाता है। और देखो घर के जो बाहर का बरामदा होता है ना, उसमें ग्रासिया जनजाति उसे ओसरा कहती है। एग्जाम में बन सकता है सब। ओसरा, ओसरा किसे कहा जाता है? तो ओसरा घर के बाहर का बरामदा होता है। इसके अलावा घेंटी, ग्रासिया घरों में प्रयुक्त जो हाथ की चक्की होती है ना, उसे घेटी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? घेटी, ठीक है। इसके अलावा हुरे, ये एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है, हुरे क्या होता है? तो हुरा क्या होता है? ग्रासिया समुदाय की मृतक की याद में जो स्मारक बनाया जाता है ना, उसे हुरे के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट और देख लेते हैं अपन, एक होता है कांदिया। कांदिया क्या होता है? कांदिया, ये कांदिया हो गया आपका। कांदिया यानी क्या होता है? कांदिया यानी ग्रासिया जनजाति में जो मृत्यु भोज होता है ना प्रचलित, किसी की मृत्यु होने पर जो भोज बनाया जाता है उसे कांदिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कांदिया कहा जाता है, ये आपको याद रखना। इसके अलावा हेलरू संस्था का मैंने संबंध बताया था आपका कि ग्रासिया जनजाति से हेलरू संस्था जो है आपके, ये ग्रासिया समाज के उत्थान के लिए कार्य करती है। समझ में आया?
और इनके प्रमुख नृत्यों के बारे में अपन बात कर लेते हैं। तो मैंने एक ट्रिक बताई थी आपको, गोकुल, गोकुल मावा मौज, आपको याद रखनी है, गोकुल मावा मौज, ये पहले भी मैं बता चुका हूँ आपको, गोकुल मावा मौज, ठीक है। तो देखो सबसे पहले आप गो से आपका क्या हो जाएगा, गो से आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल आपको याद रखना कौन सा, गौर नृत्य, कू से आपका कूद नृत्य, ले से आपका लूर नृत्य, माँ से आपका कौन सा, माँ से आपका मादल नृत्य हो जाएगा, वा से आपका वाला नृत्य हो जाएगा, मो से आपका मौर्य नृत्य हो जाएगा, जे से आपका ज्वारा नृत्य हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया? तो ये आपको बिल्कुल याद रखना, ठीक है, गोकुल मावा मौज, ठीक है। तो ये सारे जो नृत्य है ना, ये ग्रासिया जनजाति के नृत्य मैंने आपसे शेयर कर लिया। अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं गाइस। अक्षय तृतीया, ये कितनी बार मैंने आपको बताया, जब भी मैं गणगौर का त्यौहार और अपना छोटी तीज, बड़ी तीज और आखा तीज, ये तो मैं हमेशा बताता हूँ, ये भी अपने बताए हुए सवाल में से आया, ठीक है। आप वीडियो देख सकते हो, उसमें कोई आपको संदेह हो तो आप बिल्कुल कमेंट करना। इसलिए मैं कहता हूँ कि जो मैं बताता हूँ वो एग्जाम में सीधा बनता है, इसलिए मैंने पहले बताया था आपको कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मेरे वीडियोस देखो, आपके सारे जो एक अपने जो एग्ज़ाम दिया था उसका कमेंट भी आया था, आप जाके देख सकते हो कि 40 में से लगभग उसके 33-34 क्वेश्चन सही हुए थे। नेक्स्ट, अक्षय तृतीया का त्यौहार कब मनाया जाता है? तो अक्षय तृतीया का जो त्यौहार मनाया जाता है कब मनाया जाता है भाई? वैशाख शुक्ल तृतीया, वैशाख शुक्ल तृतीया, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बारे में अपन थोड़ी सी चर्चा, चर्चा कर लेते हैं। अक्षय तृतीया को आखा तीज के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इस तिथि को देखो, आखा तीज को क्या कहते हैं, सेतुआ तीज भी कहा जाता है। परशुराम जयंती एवं देव पितृ तारणी पर्व के रूप में भी मनाया जाता है। क्लियर हो गया आपका। दूसरा, आर्य समाज के जो लोग होते हैं वे अक्षय तृतीया को दीक्षा पर्व, ज्ञान पर्व और ज्योति पर्व के रूप में मनाया जाता है। सवाल बन सकता है कि कौन से समुदाय के लोग, यानी कौन से समाज के जो लोग हैं वो अक्षय तृतीया यानी आखा तीज को दीक्षा पर्व, ज्ञान पर्व और ज्योति पर्व के रूप में मनाते हैं। तो आपको याद होना आर्य समाज के लोग। क्लियर हो गया। इसके बाद राजस्थान में जब ये नई फसल के स्वागत में भी ये त्यौहार जो आखा तीज होती है इसके स्वागत के अवसर में भी मनाया जाता है। दूसरा, संपूर्ण वर्ष में एकमात्र अभूज सावा होता है अक्षय तृतीया, ठीक है। इसी दिन राज्य में हजारों विशेष बाल विवाह संपन्न होते हैं, ये भी आपको याद रखना। और बीकानेर का जो स्थापना दिवस है वो भी आपका आखा तीज है, ये भी आपको याद रखना। इसके अलावा देखो मैं बताता हूँ, इसी दिन सतयुग एवं त्रेता युग का प्रारंभ भी माना जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य मैंने आपको सारे बता दिए। इसके अलावा वैशाख माह में एक और अपना त्योहार आता हुआ था पीपल पूर्णिमा, जो कि वैशाख पूर्णिमा का दिन मनाया जाता है और उसे बुद्ध पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर हो गया आपका। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। लोक गायकी की चार वेद शैली राजस्थान के किस नगर की प्रचलित है, ये आपको बताना।
तो देखो चार बेत शैली है जो कि बहुत आसान सवाल है, ज़्यादा टफ नहीं था। कई बार बताया मैंने एग्जाम में, जब वीडियो का सॉल्यूशन, पेपर का जो सॉल्यूशन करवाता ना, मेरे वीडियो आप देख लेना, कई बार बताया मैंने। इसलिए मैं कहता हूँ कि मेरे पढ़ाए हुए में सीधा एग्जाम में आता, आप हमारे साथ जुड़ सकते हो, अपनी तैयारी बेहतरीन हो सकती है, ठीक है। इसमें मुझे कोई ऐसा कोई ज़्यादा तो कोई पैसा तो मिल नहीं रहा, अभी तो मेरा चैनल ही मोनेटाइजेशन नहीं है, तो मैं तो बता रहा हूँ कि बस आप अपने जुड़ के अपनी तैयारी को बेहतरीन कर सकते हो, वाकई में आपका फ़ायदा होगा, बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा आपका। तो चार बेत शैली आपकी टोक की प्रचलित है, ठीक है। ये मूलतः पता कहाँ की थी, ये अफगानिस्तान की थी, ठीक है। पहला इसे पश्तो भाषा में प्रस्तुत किया जाता था, ठीक है, ये भी आपको याद रखना। इसका जो मुख्य वाद्य होता है ना वो होता है डफ, ये एग्जाम में पूछा जाएगा आपको कि चार बेत शैली में कौन से वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है, तो डफ का प्रयोग किया जाता है। किनके काल में शुरू हुई थी, तो टोक के जो नवाब थे ना फैजुल्ला खां, इनके समय ये आरंभ हुई थी। और किसने आरंभ किया था, शुरुआत जो की थी करीम खां निंग और खलीफा निंग ने करी थी। किसने, एक तो करीम खां निंग और एक खलीफा निंग के, इन दोनों ने ये इस, इसकी शुरुआत की थी। किनके काल में की थी, टोक के नवाब फैजुल्ला खां के काल में, ठीक है। क्लियर हो गया आपका। अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं अपन, जो कि अगला क्वेश्चन आपके सामने है। निम्न में से कौन सी रचना कान्हड़देव और अलाउद्दीन खिलजी के आपसी संबंधों की जानकारी देती है, ये बताना आपका। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल वीरम देवरी सोनगरारी बात, वीरम देवरी सोनगरारी जो बात है, ठीक है, ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसी रचना के अंदर कान्हड़देव और अलाउद्दीन खिलजी के बारे में जो आपसी संबंध है उनके बारे में आपको जानकारी मिलती है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं अपन, अगला क्वेश्चन क्या है, बिसलदेव रासो की रचना किसने की? तो जो बिसलदेव रासो उसकी रचना किसने करी, तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा चंद्रप्रदाई, महेशदास, नरपति नाले। किसने करी भाई? नरपति नाले ने करी। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखो इसके बारे में मैं आपको कुछ बता देता हूँ। बिसलदेव रासो की रचना चौदहवीं विक्रम संवत यानी चौदहवीं विक्रम चौदह सौ विक्रम संवत के आसपास हुई है, आपको याद रखना, क्लियर। दूसरा, इसके रचयिता मैंने आपको बताया थी कौन है, नरपति नाले। ये रचना वीर गीतों के रूप में उपलब्ध है। इसमें बीसलदेव के जीवन के बारह वर्षों के कालखंड का वर्णन मिलता है। ये सवाल एग्जाम में बन सकता है कि बीसलदेव रासो के बारे में राजस्थान के कितने वर्षों की जानकारी आपको मिलती है, कितने वर्षों की आप जानकारी आपको मिलती है, तो ये जो मिलती है बारह वर्षों की जानकारी आपको मिलती है। इसके अलावा मैं और बता देता हूँ, देखो इंपॉर्टेंट तथ्य जो कि मैं आपसे शेयर कर लेता हूँ इसके बारे में, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसमें बीसलदेव के जीवन के बारे तो वीर गीत के रूप में सबसे पुरानी पुस्तक जो मिलती है ना वो बीसलदेव रासो मिलती है, बीसलदेव रासो आपको मिलती है। इसके अलावा देखो मैं और बताता हूँ आपको इंपॉर्टेंट तथ्य मैं आपसे शेयर करता हूँ, इंपॉर्टेंट तथ्य मैं आपसे शेयर करता हूँ।
कि बीसलदेव रासो चार खंडों में रचित है। कितने खंडों में रचित है? चार खंडों में रचित है। ये काव्य लगभग 2000 चरणों में समाप्त हुआ है, ठीक है। उसके पहले खंड में क्या है ये भी मैं आपसे शेयर करता हूँ। देखो पहला खंड मैं आपको बता रहा हूँ, सीधा एग्जाम में पूछेगा। पहला खंड में क्या, मालवा के जो भोज परमार की पुत्री राजमती से सांबर के बिसलदेव चौहान से विवाह होना, ये पहला खंड में मिलता है आपको। दूसरे खंड की बात कर लेता हूँ मैं, तो दूसरे खंड में बिसलदेव की राजमती से रूठकर उड़ीसा की ओर प्रस्थान करना और वह एक वर्ष रहना, इसका वर्णन आपको मिलता है। तीसरे खंड की मैं बात कर लेता हूँ, राजमती के विरह का वर्णन और बिसलदेव का उड़ीसा से लौटना। और चौथे खंड की मैं बात करता हूँ तो भोज का अपनी पुत्री को अपने घर लिवा ले जाना, यानी बिसलदेव का वहां जाकर राजमती को फिर चित्तौड़ लाना, ये चौथे खंड में आपको मिलता है। नेक्स्ट अगला देखते हैं अपन, नेक्स्ट अगला देख लेते हैं अपन। तो अगला जो भी देखेंगे, अगला क्वेश्चन क्या है, तो अगला क्वेश्चन आपका है दादू दयाल के बारे में। कौन सा है? दादू दयाल के बारे में। तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं कि दादू पंथ की मुख्य गद्दी यानी गादी स्थित है। तो दादू पंथ की जो मुख्य गद्दी कौन सी है ये आपको बताना है। तो दादू पंथ की जो मुख्य गद्दी है मैं आपको बता देता हूँ कौन सी है, बिल्कुल नरेना। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। दादू पंथ की प्रमुख गद्दी कौन सी है, तो नरेना आपकी, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया आपका। दूसरा मैं आपको बता देता हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य मैं आपसे शेयर करता हूँ। देखो दादू दयाल का जो जन्म हुआ था वो पंद्रह में हुआ था। कब हुआ था भाई? पंद्रह सौ चौवालीस ईस्वी में हुआ था। क्लियर हो गया। कहाँ हुआ था? अहमदाबाद में हुआ था। इनके गुरु का नाम क्या है? तो वृद्धानंद जी भी है, बुड्ढन जी भी, ये भी आपको याद रखना। दादू दयाल की अकबर से जो मुलाकात हुई थी वो पंद्रह सौ पचासी में हुई थी। कब हुई थी? पंद्रह सौ पचासी में हुई थी। और फतेहपुर सीकरी के इबादत खाने में मुगल सम्राट के अकबर से, मुगल सम्राट अकबर से भेंट हुई थी कि इनकी दादू दयाल की। दादू दयाल को राजस्थान का कबीर भी कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना। और ये आमेर के राजा मानसिंह के समकालीन थे। ये सवाल भी आपका बन सकता है कि भाई जब दादू दयाल का जब समय था तो उस समय जो जयपुर के शासक थे वो कौन थे? तो राजा मानसिंह। पहले मानसिंह प्रथम की बात कर रहा हूँ, मिर्जा राजा मानसिंह प्रथम। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन, अगले तथ्य के बारे में देख लेते हैं। दादू दयाल ने पंद्रह सौ अड़सठ में सांबर आए थे और जनसाधारण को उपदेश देना प्रारंभ किया था। यानी पहला उपदेश जो है सांबर में दिया था। इनके दो पुत्र थे, एक तो गरीबदास, एक मिस्कीन दास, ठीक है। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो दादू पंथ में पांच प्रमुख स्थानों को पंच तीर्थ के नाम से जाना जाता है। तो कौन कौन से, ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, आपको याद रखना। एक आपका हो गया नारायणा, ठीक है, क्लियर। दूसरा आपका हो गया कल्याणपुर, तीसरा हो गया आपका सांबर, चौथा हो गया आपका आमेर, पांचवा हो गया बहराणा। याद रखना आपको, ठीक है।
वापस से बता रहा हूँ मैं, देखना एक बार अच्छे से याद रखना, एक छोटी सी ट्रिक के साथ आपको मैं बता देता हूँ। एक होता है आपका नख, नख आबसा, क्या याद रखोगे आप? नख आबसा, नख आबसा, ये याद रखना आपको, ठीक है, कि उनके नाखून कैसे कि आपसे, नख, नख यानी नाखून होते हैं ना, नख, ना उसके नाखून आपसे यानी थोड़े भद्दे लगते हैं, नख आपसा। ने से आपका नारायण हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। के से आपका कल्याणपुरा हो जाएगा, ये भी क्लियर हो जाएगा। इसके अलावा आ से आपका आमेर हो जाएगा, बे से आपका बहराना हो जाएगा और सा से आपका क्या हो जाएगा, सांबर हो जाएगा। तो नख आपसा यानी दादू दयाल की जो पंच तीर्थ है उसे किस नाम से जाना जाता है, तो आपको छोटी सी ट्रिक याद रखनी है, नख आबसा, इससे आपको पांचों स्थान आसानी से याद रह जाएंगे। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो दादू दयाल के देखो प्रमुख ग्रंथों के बारे में बात करता हूँ। दादूरी वाणी और दादूरा देवा, ये तो आप बिल्कुल आसानी से जानते हो। इसके अलावा मैं बताता हूँ, देखो एक तो साखी, ये आपको याद रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट ग्रंथ है साखी, ठीक है, ये आपको याद रखना। इसके अलावा आत्मबोध, ये भी इनका एक ग्रंथ है आत्मबोध, आपने पहली बार सुने होंगे शायद, लेकिन आपको याद रखना है, नेक्स्ट एग्जाम में बनेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। एक आपका हो गया परिचय का अंग, कौन सा हो गया, परिचय का अंग, परिचय का अंग, ये भी आपको याद रखना, परिचय का अंग, ठीक है, क्लियर। इसके अलावा एक कायावेली, कौन सा हो गया आपका, कायावेली। इसके अलावा एक पंथ परीक्षा, ये भी दादू दयाल का फेमस ग्रंथ है, पंथ परीक्षा। तो ये सारे ग्रंथ आपको याद रखने हैं। एक बार वापस से मैं बता देता हूँ, साखी, आत्मबोध, पद परिचय का अंग, कायावेली और पंथ परीक्षा, ये दादू दयाल के प्रमुख ग्रंथ है, ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो कि मैंने आपको बता दिया है, क्लियर। अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है, अगला क्वेश्चन आ गया आप, आपके सामने है बिल्कुल। अब यहाँ से राजस्थान आपके जो है पॉलिटी स्टार्ट हो जाएगा, फिर पीछे राज-, राजस्थान सब मतलब पेपर के सबसे लास्ट वाले पार्ट में भी आपके राजस्थान जीके के शानदार सवाल आपको दिए हुए हैं। तो देख लेते हैं, अब अपन पॉलिटी भी देख लेते हैं, पूरा पेपर मैं आपका हल करवा देता हूँ। हम्म, भारत, भारतीय राज्य के राज्यपाल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, ये आपको बताना। कौन सा कथन सत्य नहीं है आपको बताना। तो देखो इसका ऑप्शन नंबर चार आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यदि संबंधित राज्य के विधानमंडल उसे हटाने के प्रस्ताव पारित करे तो उसे पहले हटाया जा सकता है, ये सत्य नहीं है। ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी देखो उसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, बिल्कुल सही है। वे एक से अधिक राज्य का राज्यपाल रह सकता है, ये भी बिल्कुल सही है। पाँच साल की अवधि तक के लिए पद पर रहता है तो बिल्कुल सही है। जब तक नया राष्ट्रपति नहीं चुना जाता, पाँच साल की अवधि से ज़्यादा भी हो जाता तब तक भी वो अपने पद पर बना रह सकता है, ये भी आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट, किस संविधान संशोधन के तहत एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल बनाया जा सकता है? तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सातवां संविधान संशोधन, ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। मंडन द्वारा निम्नलिखित में से किन पुस्तकों की रचना की गई थी, ये आपको बताना है। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, देखो मैं बताता हूँ, राजवल्लभ भी मंडन की आपकी, रूपावतार भी मंडन की, देवमूर्ति प्रकरण भी इनका, ये वास्तुसार भी इनका, तो ये चारों पुस्तकें जो है ना मंडन की है, ठीक है। चारों पुस्तकें किनकी है? मंडन की। और जब कुंभलगढ़ का जो शिल्पी था वो कौन था? वो भी मंडन ही था आपका। ये राणा कुंभा के काल में दरबार के अंदर रहता था, ये भी आपको पता है, ठीक है, याद रखना है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं गाइस। राजस्थान के मुख्यमंत्री अपने प्रथम कार्यकाल के दौरान श्री अशोक गहलोत ने मुख्यमंत्री का पद निम्न में से किस तारीख को संभाला था? कल ही एक दो दिन पहले ही मैंने इस वीडियो की चर्चा करी थी आपको। कल मैंने जब बताया थे, मैंने आपको मुख्यमंत्री के कार्यकाल बताए थे, उसी समय मैंने बताया था तो कि वो और ये आज छप ही गया देखो। इसलिए मैं कहता हूँ कि एग्जाम में सवाल बनते हैं, आप हमसे जुड़े और अपनी तैयारी को मजबूत करें, क्योंकि देखो सिलेक्शन लेना ना आपको तो अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल एक दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे, एक दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। एक दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को संभाला था। इनके कार्यकाल बता दें देखो उन्नीस सौ अट्ठानवे से ये दो हज़ार तीन तक थे, फिर वापस वसुंधरा राजे मैडम जी का कार्यकाल आ गया था, ठीक है, तीन से लेकर आठ होती, फिर वापस दो हज़ार आठ से लेकर दो हज़ार तेरह तक वापस अशोक गहलोत आए थे, फिर मैडम जी आ गई थी तेरह से अट्ठारह, फिर अट्ठारह से लेकर वापस दो हज़ार तेईस तक मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी का कार्यकाल है। तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। ये कार्यकाल भी सीधा एग्जाम में पूछा हुआ है, पटवार एग्जाम में भी पूछा हुआ है और वीडियो के प्री एग्जाम में भी पूछा है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं अपना। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन आपके सामने है। राजस्थान की पंद्रहवीं विधानसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित तो निर्वाचन क्षेत्रों में से कितने में महिला सदस्य निर्वाचित हुई है? तो बारह का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर फोर, आठ अनुसूचित जाति से, तीन अनुसूचित जनजाति से, ठीक है। आठ तो आपकी एससी से हो जाएगी और तीन आपकी एसटी से हो जाएगी, ये आपको याद रखना है। क्लियर हो गया आपका? तो ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने सबसे कम कार्यकाल के लिए राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष पद संभाला है? सबसे कम, तो इसका जो आपका राइट आंसर है Sushri Kanta Bhatnagar, option number two आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सबसे प्रथम भी जो मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष थे वो भी कांता भटनागर ही थे अपने, और सबसे कम समय तक भी यही थे, आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। निम्न में से सबसे कम अवधि तक राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे, तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल हीरालाल देवपुरा, मात्र चौदह दिन, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर तीन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। सबसे छोटे कार्यकाल वाले राजस्थान के मुख्य सचिव कौन है, ये आपको बताना है। तो ये भी बहुत शानदार सवाल है, कौन थे भाई? Rajiv Swaroop, option number A आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन।
पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की धारा 14 के अनुसार 4 लाख की जनसंख्या वाली जिला परिषद में कितने सदस्य निर्वाचित होंगे? तो 16 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर सत्रह, option number four, option number four आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं गाइस, अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्न में से किस वर्ष राजस्थान पंचायती राज अधिनियम में संशोधन नहीं हुआ? क्या पूछा? नहीं हुआ पूछा, ठीक है। तो देखो 1999 में भी हुआ था, 2000 में भी हुआ था, 2004 में भी हुआ था, लेकिन 2002 में नहीं हुआ था। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष ने सामाजिक सरोकारों से जुड़े विवादों यानी मुद्दों की समझ बढ़ाने हेतु किस विश्वविद्यालय के साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल श्री हरिदेव जोशी पत्रकारिता एवं जनसंचार विश्वविद्यालय के साथ किया। ये कहाँ पड़ता है? तो आपका राजस्थान की राजधानी जयपुर के अंदर पड़ता है। नेक्स्ट, आरपीएससी के निम्नलिखित अध्यक्षों को कालानुक्रम से आपको व्यवस्थित करना है कि सबसे पहले कौन आए थे फिर कौन आए थे। देखो तो इसका अपन देखते हैं सबसे पहले कौन आए थे। देखो मैं बताता हूँ, सबसे पहले जो आए थे आपके डॉक्टर बी एल रावत आए थे, ठीक है। बी एल रावत के बाद बात कर लूँ मैं तो आपके राम सिंह चौहान आए थे, राम सिंह चौहान के बाद दीनदयाल आए थे, फिर आपके सबसे आखिर में जो आए थे ना डॉक्टर एस एस टाक आए थे। इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ए सी बी और डी, देख लो अब ए सी और बी डी, ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला देखते हैं अपन, निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम राजस्थान के सरकारी स्कूलों में माध्यमिक परीक्षा उत्तीर्ण करने वाले छात्रों को उनके कैरियर लक्ष्यों को पूरा करने के लिए उपयुक्त विषयों के संकायों और चयन करने में मदद करने के लिए शुरू किया जा रहा है? तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बीस का बिल्कुल ऑप्शन नंबर एक डायल फ्यूचर, ऑप्शन नंबर एक आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला देखते हैं, 2023 में जल जीवन मिशन कनेक्शन राजस्थान में कौन सा स्थान था? तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर टू बारहवां स्थान था। कौन सा? बारहवां स्थान, ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, राज्य में निम्नलिखित में से कौन से जिलों में स्थित धार्मिक स्थलों में धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए हाल ही में राजस्थान सरकार ने तेरह पॉइंट अड़तालीस करोड़ की धनराशि स्वीकृत की है? तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा Nagaur, Jaisalmer, Alwar, option number A आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री राजस्थान के किस जिले में प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना को गोद भराई समारोह के रूप में मनाने की नई पहल की सराहना की है? तो 23 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल दौसा, ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं गाइस, राजीव गांधी ग्रामीण और शहरी ओलंपिक खेल 2023 में क्रमशः कितने कितने खेलों को शामिल किया गया है? तो 24 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सात सात, ऑप्शन नंबर चार आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, हाल ही में राजस्थान क्रीड़ा परिषद द्वारा तिरसठवां केंद्रीय आवासीय खेलकूद प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किस स्थान पर किया गया है? तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल कहाँ किया गया अभी Mount Abu, option number A आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में दिल्ली में आयोजित हुई ग्यारहवीं भारतीय ओपन चैंपियनशिप में राजस्थान की अनुया प्रसाद ने 10 metre air pistol deaf women category में कौन सा मेडल जीता है डेफ में? ठीक है, तो 26 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल कांस्य पदक जीता है। कौन सा पदक जीता भाई? कांस्य पदक जीता है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते गाइस। हाल ही में नई दिल्ली में आयोजित छियासठवीं नेशनल स्कूल गेम्स में राजस्थान के प्रणय चोरडिया युक्ति हर्ष ने व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीते। उन्होंने पदक किस खेल से में जीते हैं? खेल बताना आपको। तो 27 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू शतरंज में जीते। किसमें जीते हुए? शतरंज में। ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, राजस्थान सरकार ने असंगठित क्षेत्र में पंजीकृत सक्रिय श्रमिकों व स्ट्रीट वेंडर को किस योजना के तहत आर्थिक राहत पहुंचाने का बड़ा निर्णय लिया है? ये आपको बताना है। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा 28 का बिल्कुल ऑप्शन नंबर तीन, चिरंजीवी श्रमिक संबल योजना। चिरंजीवी श्रमिक संबल योजना ऑप्शन नंबर तीन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर देखते हैं। दबाव पेटियों में मौसमी स्थानांतरण के कारण पछुआ पवन है, तो आपको बताना, ठीक है, क्या होता है? तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर एक, गर्मियों में ध्रुवों की ओर और सर्दियों में विषुवत रेखा की ओर सरकती है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, दबाव पेटियों में मौसमी स्थानांतरण होता है तो उसके कारण पछुआ पवन जो होती है ना, गर्मियों में तो ध्रुवों की ओर खिसकने लग जाती है और सर्दियों में ये विषुवत रेखा की ओर सरकती है। नेक्स्ट, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को। निम्नलिखित में से किस देश को 2023 में जनसंख्या घनत्व न्यूनतम था, ये आपको बताना। तो 31 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन नंबर एक आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं अपन। विश्व युवा रिपोर्ट 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा युवा जीवन वैश्वीकरण के प्रभाव में नहीं है? तो 32 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा युवा संस्कृति, ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही युग्म का चयन करना है आपको। कौन से सही युग्म का चयन करना है? एक तरफ आपको महासागर दिए हुए, एक तरफ आपको सीमावर्ती सागर दिए हुए, और इसको आपको सही सुमेलित करना है। ठीक है, सही युग्म का चयन करना, सुमेलित नहीं करना। तो इसका जो आपका देखते हैं सबसे पहले आपका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल प्रशांत महासागर का सीमावर्ती कोरल है, ये बिल्कुल सही है। हिंद महासागर में बेंडा नहीं पड़ता, ये आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, और आर्कटिक का कारा सागर ये भी आपका बिल्कुल सही है, और अटलांटिक में ये बेरिंग सागर नहीं पड़ता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ए और सी, ऑप्शन नंबर तीन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, नर्मदा और तापी घाटियों के मध्य कौन सी श्रेणी स्थित है? तो 34 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सतपुड़ा, ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह में अधिकांश किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो 35 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। गलत युग्म को चुनना आपको कि गलत युग्म कौन सा है, ठीक है, उसको आपको चुनना है। तो देखो नाहरकटिया क्षेत्र आपके गैस के लिए प्रसिद्ध, बिल्कुल से जरिया आपका कोयला के लिए हो गया, आलिया बेट आपका तेल के लिए हो गया, लेकिन मोरान हुंगरीजन, मोरान हुंगरीजन ये कोयला के लिए प्रसिद्ध नहीं, तो ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, मानसूनी वर्षा में क्षेत्रीय भिन्नता सहायक है, तो थर्टी सेवन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर एक, विभिन्न प्रकार की फसलें उगाने में, ऑप्शन नंबर एक आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, कोकण, कनारा और मालाबार उप प्रदेश है, ये आपको बताना, तो थर्टी एट का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल पश्चिमी तटीय मैदान, ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन से बजट में सरकार ने घोषणा की कि भारत के कृषकों को उनकी उत्पादन लागत से कम से कम डेढ़ गुना समर्थन मूल्य दिया जाएगा? तो थर्टी नाइन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो बजट 2018-19, संघीय बजट 2018-19, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, भारत में निम्न में से कौन सी संस्था भारतीय निर्यातकों और बैंकों के निर्यात साख बीमा सेवाएं प्रदान करती है? तो फोर्टी का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक जो है ना, निर्यात साख गारंटी निगम, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय रसद नीति 2022 के लक्ष्यों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? और कथन ए, वर्ष 2030 तक भारत में लॉजिस्टिक की लागत को घटाकर वैश्विक बेंचमार्क के करीब लाना। कथन बी, वर्ष 2030 तक लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स में सर्वोच्च 25 देशों को भारत, भारत को 25 देशों में भारत को लाना। तो 41 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, दोनों कथन दिए हुए, दोनों कथन में से आपका केवल कथन ए ही सही होगा भाई, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। भारत में सूक्ष्म और लघु और मध्यम उपक्रमों के कागज विहीन शून्य लागत पर रजिस्ट्रेशन के लिए निम्न में से कौन सा पोर्टल शुरू किया गया है? तो 42 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर टू, उद्यम पोर्टल। कौन सा पोर्टल? उद्यम पोर्टल। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत महासंघ में अवशिष्ट शक्तियां दी गई हैं। तो 43 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल गवर्नर जनरल, ऑप्शन नंबर तीन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत भारतीय जनसंख्या के किस वर्ग को वोट देने का अधिकार दिया गया है? तो 44 का जो आपको राइट आंसर हो जाएगा केवल वह महिलाएं जो निश्चित संपत्ति और शैक्षणिक योग्यता पूरी करती हो। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में प्रेस की स्वतंत्रता है, तो भारत में जो प्रेस की स्वतंत्रता है उसके बारे में आपको बताना, तो बिल्कुल अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार में निहित है। ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारतीय राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों के निर्यात तत्परता सूचकांक कौन तैयार करता है? तो 46 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय। ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, संविधान सभा में निर्णय निम्न में से किस आधार पर लिए गए हैं? तो 47 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सर्वसम्मति से, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्न में से किस मामले में उच्चतम न्यायालय ने यह निर्णय दिया कि संवैधानिक संशोधन में भारत के संविधान के अनुच्छेद तेरह के अधीन विधि है जिन्हें मूल अधिकारों से असंगत होने पर शून्य घोषित किया जा सकता है? तो 48 का जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल गोलकनाथ जो मामला था उसमें यह फैसला आपका लिया गया था। भारतीय संविधान के कौन से भाग में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों से संबंधित है? तो 49 का जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा भाग चार। कौन सा भाग? भाग चार। ठीक है, नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं गाइस। भारत में राष्ट्रपति निर्वाचन के लिए कौन सी पद्धति अपनाई गई है? तो 50 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, कौन सा राइट आंसर हो जाएगा 50 का? बिल्कुल ऑप्शन नंबर टू आपका राइट आंसर हो जाएगा, अप्रत्यक्ष निर्वाचन। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। संविधान सभा के सदस्यों को निम्न में से किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया है? तो 51 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रांतों की विधानसभा ने। किसने? प्रांतों की विधानसभा ने। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। 2019 के आम चुनाव में राष्ट्रीय राजनीतिक दलों के प्रत्याशी कुल कितने स्थानों पर विजयी हुए थे? तो 52 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा फोर, तीन सौ सत्तानवे, ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सी आई आई और फिक्की यानी एफ आई सी सी ए क्या है? तो ये आपको बताना। 53 का बिल्कुल राइट आंसर ये दबाव समूह है। क्या है? दबाव समूह। नेक्स्ट, किस ऐतिहासिक दिन भारत और चीन के बीच पंचशील समझौते पर हस्ताक्षर हुए थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये भी मेरा बताया हुआ है। तो ऑप्शन नंबर ये 29 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन, उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को पंचशील समझौते पर हस्ताक्षर हुए थे आपके, ठीक है। नेक्स्ट, प्रसिद्ध पुस्तक ट्वाइलाइट इन चाइना किसके द्वारा लिखी गई है? तो 55 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो के पी एस मेनन के द्वारा लिखी गई है। किसके द्वारा? के पी एस मेनन के द्वारा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन संयुक्त राष्ट्र संघ महासभा के अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला थी? तो 56 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा विजय लक्ष्मी पंडित, ऑप्शन नंबर तीन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। लोकसभा का नेता कौन है? तो लोकसभा का जो नेता वो कौन होता है? तो बिल्कुल प्रधानमंत्री होता है। कौन होता है? प्रधानमंत्री। ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। निम्नलिखित में से कौन से कथन शिक्षा मनोविज्ञान के महत्व के संदर्भ में सही है? साइकोलॉजी स्टार्ट हो गया आपका यहाँ से, ठीक है, तो देख लेते हैं कौन कौन से कथन है। ये विद्यार्थियों के व्यवहार में उचित परिवर्तन लाने में सहायता करता है। ये शिक्षकों के शैक्षणिक समस्याओं को सुलझाने में प्रति सकारात्मक अभिवृत्ति विकसित करता है। ये शिक्षकों को विद्यार्थियों की व्यक्तिगत और विभिन्नताओं को नजरअंदाज करने हेतु प्रेरित करता है। ये शिक्षकों को स्वयं को समझाने में मदद करता है। तो 58 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ए बी डी, सी वाला आपका राइट नहीं होता, ऑप्शन नंबर तीन जो है ना ए बी डी, बस सी वाला सही नहीं है, बाकी सारे सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षा मनोविज्ञान की विशेषता नहीं है? तो 59 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा शिक्षा मनोविज्ञान का मुख्य केंद्र दर्शन शास्त्र का अध्ययन करना है, तो यही आपका सही नहीं है, बाकी सारे सही है, ठीक है। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ नवासी को कौन से संधि पर हस्ताक्षर हुए थे ये आपको बताना। तो इसका जो आपका राइट आंसर होगा जर्मनियों के एकीकरण की संधि, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं गाइस। तो ये सिक्सटी हो गया आपका, अब सिक्सटी वन की तरफ चलते हैं अपन। ये रहा जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत में कौन सी अवस्था में विद्यार्थी वस्तुओं या क्रियाओं के प्रतिवर्तीयता को समझने लगता है? तो सिक्सटी वन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत अनुसार परंपरागत नैतिकता के अंतर्गत आने वाली नैतिक अवस्थाओं को सही कूट का चयन कीजिए। तो 62 का जो सही आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर होगा बस, यानी अंत्य अच्छे अंत्य व्यक्तित्व संबंध, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अधिगमकर्ता के विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो 63 का जो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ए और डी। एक तो विकास पूर्वानुमानित, दूसरा डी विकास के सभी आयाम समन्वित होते हैं, ए और डी, तो ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, बडूरा के अनुसार लोग बार बार दंड प्राप्त करने वाले मॉडल की बजाय उस मॉडल को चुनना अधिक पसंद करते हैं जो अच्छे परिणाम देने में प्रवीण हो। इस कथन में अवलोक अवलोकनात्मक अधिगम की कौन सी प्रक्रिया शामिल है? तो 64 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर तीन होगा, अवधनात्मक। कौन सी है अभी? अवधनात्मक 64। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं गाइस। अधिगम के केंद्रीय विचार नीचे दिए जा रहे हैं, तो 65 का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल, एक तो अधिगमकर्ता अपने ज्ञान के निर्माण हेतु सक्रिय रहते हैं, दूसरा जो कथन है ज्ञान निर्माण प्रक्रिया में सामाजिक और अंतःक्रिया महत्वपूर्ण होती है। तो उपरोक्त दो केंद्रीय विचारों के आधार पर निर्मितवादी अधिगम के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही है? तो 65 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ओ ए और बी दोनों ही आवश्यक है, तो तीन बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला देखते हैं अपन, निम्नलिखित में से कौन सी अधिगम की सही विशेषता नहीं है? तो 66 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, थकान, परिपक्वता इत्यादि होने वाले परिवर्तन को अधिगम कहा जा सकता है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, 67 आपके सामने।
व्यक्तित्व के आकलन के लिए निम्नलिखित में से कौन सी परिस्थिति परीक्षण का उदाहरण नहीं है, ये आपको बताना है। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा समा समाजमिति। कौन सी भाई? समाजमिति, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, एक वृद्ध व्यक्ति हमेशा अपने पूर्व के जीवन की सफल उपलब्धियों के बारे में बताता रहता है। समायोजन क्रियाविधि का ये उदाहरण निम्नलिखित में से कौन सी रक्षा युक्ति से संबंधित है? तो 68 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रतिगमन। कौन सा भाई? प्रतिगमन, ठीक है, ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, जोड़ों को मिलाइए परीक्षण और उनके निर्माताओं के अनुसार। 69 का देख लेते हैं अपन, पास अलांग परीक्षण, संस्कृति मुक्त परीक्षण, सम्मिलन सिद्धांत और आईक्यू। तो इसको अपन सेट कर लेते हैं 69 में। देखो तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, देखो दो तीन, देखो मैं वापस से बताता हूँ, हम्म, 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 एक का हो जाएगा आपका दो, ये इसका संबंध जो है अलेक्जेंडर से, ठीक है, इसका अलेक्जेंडर से हो जाएगा, ठीक है, क्लियर हो गया। दूसरा, दूसरा आपका संस्कृति मुक्त परीक्षण केटल्स हो जाएगा, ठीक है, वो सम्मिलन सिद्धांत टर्मन का हो जाएगा और आईक्यू जो आपका जेजांग का हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, जुंग युग के अनुसार व्यक्तित्व के टाइपोलॉजी प्रूफ विज्ञान में समाज सेवी और राजनीतिज्ञ, व्यापार प्रबंधक, एग्जीक्यूटिव निम्न श्रेणीबद्ध किए जा सकते हैं। तो सत्तर का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर बहिर्मुखी। कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? बहिर्मुखी, जो कि आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन आपके सामने है, एक व्यक्ति अपने स्वयं को समझाने और प्रभावी रूप से अपने जीवन को निर्देशित करने की योग्यता रखता है। गार्डनर के अनुसार व्यक्ति निम्नलिखित में से किस प्रकार का फ्रेम ऑफ माइंड यानी मन की रूपरेखा रखता है? तो 71 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, अंतराव्यक्तित्व कौशल, ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा अभिप्रेरणा का परिप्रेक्ष्य विद्यार्थी के व्यक्तिगत विकास, उसके अपने भाग्य चयन की स्वतंत्रता, सकारात्मक गुणों की क्षमता पर बल देता है? तो 72 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा मानवतावादी। कौन सा? मानवतावादी। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे देखते हैं अपन। एक विद्यार्थी एक फो एक कोर्स के प्रशिक्षण के लिए अच्छे ग्रेड प्राप्त करने के लिए कठिन परिश्रम पूर्वक अध्ययन करता है, ये उदाहरण है। तो 73 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बाह्य अभिप्रेरणा का। किसका भी? बाह्य अभिप्रेरणा, ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा बीके पासी द्वारा निर्मित सर्जनात्मक प्रशिक्षण उप परीक्षण नहीं है? तो 74 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा होगा? तो 74 का मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, सामान्य उपयोग परीक्षण। कौन सा भाई? सामान्य उपयोग परीक्षण, ये ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, प्रतिभाशाली बालकों को स्कूल में सफलता के बारे में प्रोत्साहित करने के सर्वोत्तम तरीके के बारे में अनुसंधान सुझाते हैं कि, तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जहाँ तक संभव हो सके उन्हें सहपाठी शिक्षक नियुक्त करना, यानी ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
एक व्यक्ति के एक उत्पाद के प्रति अभिवृत्ति और लक्षित के वस्तुनिष्ठ गुणों के बारे में उसके उसके विश्वासों पर आधारित है, तो अभिवृत्ति का ये घटक है। तो 76 का जो आपका राइट आंसर संज्ञानात्मक, कौन सा? संज्ञानात्मक, ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अपने स्वयं को अपने आंतरिक विचारों, भावनाओं और क्रियाओं के रूप में परिभाषित करने का एक तरीका आत्म प्रत्यय का दृष्टिकोण है। तो 77 का जो राइट आंसर हो जाएगा अपना स्वतंत्र, ऑप्शन नंबर तीन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, यदि व्यक्तित्व की भिन्नताओं में और प्रसामान्य वितरण वक्र बनाया जाए तो कितने प्रतिशत लोग एम प्लस माइनस सिक्सटीन की सीमा के बीच पाए जाएंगे, ये आपको बताना है। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा होगा, 78 का जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल, देखो इसमें थोड़ा कन्फ्यूजन है तो इसका उत्तर शायद आप अच्छे से देख लेना, मेरे समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि थोड़ा कन्फ्यूजन सवाल है, तो इसका उत्तर मैं नहीं बताऊंगा, शायद कौन सा हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं अपन। निम्नलिखित में से राजस्थान के जिलों में कौन सा समूह दक्षिण पश्चिम मानसून से औसत वर्षा की मात्रा के अनुसार आरोही क्रम का ढंग से व्यवस्थित है? अपने राजस्थान जीके के सवाल यहाँ से स्टार्ट हो गए 79 से, ठीक है। देखो सबसे पहले मैं बताता हूँ, सबसे पहले आपका हनुमानगढ़ आएगा, फिर आपका जयपुर आएगा, फिर आपका बूंदी, फिर आपका बांसवाड़ा। तो ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी नदियों का उद्गम मध्य प्रदेश में है? तो देखो काली सिंध भी मध्य प्रदेश से निकलती, पार्वती भी निकलती, ए और सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं अपन। निम्नलिखित में से राजस्थान में किस प्रकार के वन सर्वाधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं, ये आपको बताना है। तो कौन से, यानी सर्वाधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाने वाले, या ये नहीं पूछ रहा कि सर्वाधिक वन कौन से पाए जाते हैं, सर्वाधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में जो वन पाए जाते हैं आपके बिल्कुल 81 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा शुष्क सागवान वन, ठीक है, शुष्क सागवान वन। और शुष्क सागवान वन सर्वाधिक कहाँ पाए जाते हैं? तो बांसवाड़ा में पाए जाते हैं। इसकी मैंने आपको ट्रिक भी बताई थी, अगर आपको याद हो तो बाघ को डुबाऊं, इसलिए मैंने कहा था ना सवाल बनते हैं, मैंने कई बार बताया आपको, बाघ को डुबाऊं, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार वर्ष 2021-22 में देश में मूंगफली उत्पादन में राजस्थान का कौन सा स्थान था? तो दूसरा स्थान था भाई। कौन सा, कौन सा स्थान था? दूसरा स्थान, ठीक है, आपको याद रखना। नेक्स्ट, राजस्थान में स्थित वागड़ नामक उबड़ खाबड़ सतह और विच्छेदित स्थलाकृति किस नदी कार्य के द्वारा निर्मित है? तो माही नदी द्वारा। ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, जनगणना 2011 के अनुसार 2001 से 2011 तक सर्वाधिक शहरी दशकीय परिवर्तन दर राजस्थान में निम्नलिखित में से किस जिले में पाई जाती है? तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो बिल्कुल ऑप्शन नंबर टू अलवर के अंदर। किसमें पाई जाती है? अलवर के अंदर बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन की अपन बात कर लेते हैं। इससे पहले देखो मैं इसके बारे में कुछ तथ्य आपसे शेयर कर लेता हूँ जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको याद भी रखने हैं और आपके नेक्स्ट एग्जाम में भी बिल्कुल काम आने वाले हैं। देखो सबसे पहले जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान की जो दस की वृद्धि दर थी वो कितनी थी, 21.3%, ये आपको याद रखना। इसके अलावा मैं बता देता हूँ तो जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान की ग्रामीण दस की वृद्धि दर कितनी थी, तो 19%। कितनी भाई, 19% थी। जबकि जनगणना 2011 के अनुसार नगरीय दस की वृद्धि दर की बात कर लो तो 29 थी। कितनी थी भाई, 29, 19 और 29, ये आपको याद रखना। इसके अलावा देखो, इसके अलावा बता दूं राजस्थान में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला आपका बाड़मेर हो जाएगा, जबकि राजस्थान में सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या दर वाला जो जिला हो जाएगा वो जैसलमेर हो जाएगा आपका, ठीक है। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो राजस्थान में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वृद्धि दर वाला जो जिला हो जाएगा आपका अलवर है, जैसा कि मैंने आपको बताया। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो राजस्थान में न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला श्री गंगानगर हो जाएगा। इसके अलावा राजस्थान में न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या वाला दर जो हो जाएगा आपका कोटा हो जाएगा, ठीक है, जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला कोटा। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो राजस्थान में न्यूनतम नगरीय जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला जो हो जाएगा आपका डूंगरपुर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, डूंगरपुर। तो ये तथ्य भी आपको याद रखना है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य थे, मैंने आपसे शेयर कर लिया। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते गाइस। अगला क्वेश्चन क्या है, तो देखो अगला क्वेश्चन है कौन सा सुमेलित नहीं है। तो देखो हाईटेक ग्लास बिल्कुल आपका धौलपुर में पड़ता है, ठीक है, और सफेद सीमेंट ये आपके निम्बाड़ा में नहीं पड़ता। सफेद सीमेंट ये आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। देखो ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल राइट, कोई डाउट नहीं है, ठीक है। सफेद सीमेंट आपका एक तो गोटन में पड़ता है, खारिया खंगार में पड़ता है। टायर ट्यूब की दूसरी इकाई अलवर में स्थापित की गई है, आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। पहली इकाई कांकरोली में और पॉलीमर आपके शाहपुरा में, तो बिल्कुल राइट आंसर। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2 आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, गलत युग्म चुनना है आपको, ठीक है। सलीम जी की हवेली जैसलमेर, जसवंत थड़ा आपका जोधपुर, अर्थूणा का मंदिर डूंगरपुर, त्रिपुर सुंदरी का मंदिर बांसवाड़ा। तो अर्थूणा का मंदिर आपका डूंगरपुर में नहीं है, अर्थूणा का मंदिर आपका बांसवाड़ा के अंदर है। कहाँ है? बांसवाड़ा के अंदर स्थित है, जो कि गुज्जर प्रतिहार कालीन मंदिर है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, उन जिलों के समूह का चयन कीजिए, उन जिलों के समूह का चयन कीजिए जहां 2011 की जनगणना के अनुसार कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति जनसंख्या का प्रतिशत 60% से अधिक था। तो 87 का अपना जो राइट आंसर हो जाएगा कौन सा हो जाएगा, बिल्कुल अपन देख लेते हैं कि 87 हो जाएगा अपना, एक तो बांसवाड़ा, एक डूंगरपुर, एक प्रतापगढ़। बांसवाड़ा, डूंगरपुर और प्रतापगढ़, ऑप्शन नंबर 2 आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बांसवाड़ा में तो 70% से अधिक जनजाति रहती है, ठीक है। डूंगरपुर में लगभग 70 है और प्रतापगढ़ में 63 है, ठीक है। ऑल ओवर इन सबको जोड़े तो 60% से अधिक हो जाती है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ता है अपन। खैरी और लोही नस्ल है, तो खैरी तो देखो आपकी भेड़ की नस्ल है, ठीक है, जो कि जिसे देसी नस्ल भी कहा जाता है, ये पाली, नागौर और जोधपुर के आसपास पाई जाती है। जबकि लोही जो है ना ये बकरी की नस्ल है। किसकी नस्ल है? बकरी की नस्ल है, जिसे मारवाड़ी नस्ल के नाम से भी जाना जाता है। ये दूध के लिए भी उत्तम है और मांस के लिए भी उत्तम है। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4।
नेक्स्ट, किस अभिलेख में प्रतिहारों को सौमित्र यानी लक्ष्मण से भी अद्भुत हुआ कहा गया है? तो 89 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ग्वालियर के अभिलेख में कहा गया है। कौन सा अभिलेख में कहा गया? ग्वालियर के अभिलेख में कहा गया है कि प्रतिहार जो है वो लक्ष्मण के वंशज है। ललित विग्रहराज नाटक का लेखक सोमदेव किस चौहान शासक का राजकवि था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा विग्रहराज चतुर्थ, विग्रहराज चतुर्थ, विग्रहराज चतुर्थ, विग्रहराज चतुर्थ। ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति जो रणथंभौर के किले की घेराबंदी के समय मारा गया था, तो 91 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल कौन मारा गया था? इधर से अपना नुसरत खां मारा गया था, ठीक है, आपको याद रखना। और उधर से जो मारा गया था वो भीम सिंह मारा गया था। कौन मारा गया था? भीम सिंह। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। किस इतिहासकार ने हल्दी घाटी के युद्ध को गोगुंदा के युद्ध के नाम से पुकारा? कई बार मैंने आपको बताया जब मैंने पेपर का सॉल्यूशन करवाया, ठीक है, इसलिए मैं कहता हूं कि आप जुड़ो, आपको ज़रूर फायदा होगा। कि किसने कहा था? बदायूनी ने, अब्दुल कादिर बदायूनी ने कहा, ठीक है। अट्ठारह सौ सत्तावन की स्वतंत्रता के संघर्ष के समय मेवाड़ का पॉलिटिकल एजेंट कौन था? तो मेवाड़ का जो पॉलिटिकल एजेंट था वो मेजर शावर्स था। कई बार मैंने बताया, जब भी क्रांति आई मैंने आपको सारे पीए बताए थे, यानी पॉलिटिकल एजेंट बताए थे। निम्नलिखित में से किस पुरास्थल के निवासी वस्त्र बुनाई की तकनीक से परिचित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, इसके बारे में भी मैं चर्चा कर चुका हूं कि बालाथल के जो लोग थे ना वो वस्त्र बुनाई और सूती कपड़े यहाँ से प्राप्त हुए हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बालाथल आपकी कहाँ पड़ती है? तो उदयपुर में पड़ती है। चांदकरण शारदा और हरविलास शारदा राजस्थान से मैं किस संस्था से संबंधित है? तो 95 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो आर्य समाज से, ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, 1911-1912 में गोविंद गुरु की गतिविधियों का केंद्र था। तो 96 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा था भाई? बेड़सा था। कौन सा था? बार बार एग्जाम में पूछा, पहले भी मैंने आपको बता दिया ये बेड़सा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन क्या? अगला क्वेश्चन आपके सामने, मत्स्य संघ का वृहत राजस्थान में विलय कब हुआ? तो 97 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा आपको ये बताना, मत्स्य संघ है जो कब मिला, तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा होगा आपको बताना है। तो देखो ये मत्स्य संघ का जो विलय हुआ था, मत्स्य संघ का गठन अलग है और विलय अलग, आपको याद रखना। गठन तो कब हुआ था? 18 मार्च 1948 में, जबकि विलय जो हो गया था वो 15 मई उन्नीस सौ उनपचास को हुआ था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा दुर्ग कोशवर्धन दुर्ग के नाम से जाना जाता है? तो शेरगढ़ दुर्ग, ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। लोक देवता हड़पूजी का मुख्य मंदिर का है तो बैंगटी का है भाई, बैंगटी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर देखते हैं। 1942 में किस सत्याग्रही की जोधपुर जेल में भूख हड़ताल के दौरान मृत्यु हो गई थी? तो बाल मुकुंद बिस्सा के बारे में अभी दो चार दिन पहले ही मैंने पूरा विवरण के साथ आपको बताया।
कि इनको राजस्थान का जतिन दास भी कहा जाता है। इनकी भूख हड़ताल की वजह से इनकी मृत्यु हो गई थी। इनका जन्म मैंने बताया था कि पीलवा पीलवा के अंदर हुआ था जोधपुर के, ठीक है। तो बहुत सारी बातें मैंने इनके बारे में आपको शेयर करी थी, तो इसलिए मैं कहता हूँ कि आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। राजस्थान जीके के जो सवाल बनने वाले होते हैं ना वो आपके सारे सही हो जाएंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। आज ये नया पेपर में हमने आपसे क्या शेयर किया, तो आप देख सकते हो वर्तमान पैटर्न किस तरह का है और हमारे जो पढ़ाने का तरीका वो भी कैसा है। तो बिल्कुल आपको फ़ायदा होगा, आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो।